नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sansthanam by Gaurav sir YouTube channel पर। दोस्तों, आपको पता ही है कि एक दो दिन से एक खबर वायरल हो रही है कि UPPCS Pre का exam postpone होने जा रहा है। ये खबर क्यों वायरल हो रही है, ऐसी खबर आ क्यों रही है? मैं आपको एक जानकारी और दे देता हूं कि अगर UPPCS Pre का exam postpone होता है तो ro ARO का एग्जाम भी 100% पोस्टपोन्ड होगा। अब जानते हैं इस खबर की सच्चाई, ऐसी खबर आती क्यों है? देखिए, ऐसी खबर आयोग फैलाता है और ये खबर फिर आपको पता है कि स्टूडेंट्स के बीच फैल जाती है धीरे धीरे। ऐसी खबर क्यों फैलाई जा रही है आयोग द्वारा? बेसिकली इसका कारण सिर्फ और सिर्फ आयोग और हमारे उत्तर प्रदेश का प्रशासन है। दोनों में आपस में कोई सामंजस्य नहीं बना हुआ है। क्यों नहीं बना हुआ है? देखिए, आयोग चाहता है कि एग्जाम दो दिनों में होए। आयोग की मंशा है कि एग्जाम को दो दिनों में कराना है, और जबकि हमारा प्रशासन सिर्फ और सिर्फ एक दिन के लिए तैयार है। वो सिर्फ एक दिन के लिए तैयार है, क्योंकि आज तक प्रशासन ने इतना बड़ा एग्जाम नहीं कराया है जो कि जो कि ध्यान रहे, जो कि सरकारी स्कूलों में हो। देखिए, प्रशासन की तरफ से क्या तर्क दिए गए कि प्राइवेट स्कूलों का तो यूज नहीं है और सरकारी स्कूल जो है उनमें कराना है। और हमको पता है और आपको पता है और पूरे प्रदेश को पता है कि हमारे यहाँ सरकारी स्कूलों का इंफ्रास्ट्रक्चर कितना अच्छा है। क्या वहाँ पे एग्जाम कराया जा सकता है? जबकि UPSC के एग्जाम गवर्नमेंट स्कूलों में ही होते हैं, लेकिन वे बड़े-बड़े सेंटर्स पे होते हैं। आप देखोगे कि दिल्ली के अगर गवर्नमेंट स्कूलों की तुलना आप यूपी से करोगे तो फिर तो UPPCS कभी एग्जाम करा ही नहीं पाएगा। तो ये हालत आज के टाइम में उत्तर प्रदेश के सभी सरकारी स्कूलों की है कि वहां पर एग्जाम नहीं कराया जा सकता, क्योंकि आयोग ने साफ कर दिया है कि किसी भी प्राइवेट स्कूल में एग्जाम नहीं होगा, एग्जाम होंगे सिर्फ और सिर्फ सरकारी स्कूलों में। तो टोटल जो UPPCS में जो टोटल स्टूडेंट इस बार है वे 5.76 लाख है। तो मान लीजिए ये एग्ज़ाम तीन तीन लाख की दो दो दिन कराएगा, तीन लाख एक दिन, तीन लाख एक दिन, इस तरह से ये शिफ्ट में कराएंगे। लेकिन इनकी तैयारी नहीं है, इनकी कोई भी तैयारी नहीं है। साथ ही साथ इसके पोस्टपोन होने का दूसरा कारण क्या है? ये तो प्रशासन की तरफ से हो गया। दूसरा कारण, सबसे बड़ा कारण है स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स ने आयोग को मेल किया है और मेल में उन्होंने कुछ पॉइंट्स रखे हैं जो इस तरीके से है। देख, सबसे पहले उन्होंने रखा नॉर्मलाइजेशन का।
उन्होंने कहा कि आपने जब नोटिफिकेशन निकाला था इस तरह की कोई भी सूचना नहीं दी थी कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, इस तरह की कोई भी सूचना आप लोगों ने नहीं दी। ठीक है। दूसरा उन्होंने कहा कि मान लीजिए अगर नॉर्मलाइजेशन होता है तो इसकी क्या विश्वसनीयता होगी। उन्होंने विश्वसनीयता पर सवाल उठाए। ठीक है। तीसरा पॉइंट उन्होंने कहा कि अगर नॉर्मलाइजेशन हो गया, मान लीजिए नॉर्मलाइजेशन हो गया, कट ऑफ आ गया और रिजल्ट आ गया, जो स्टूडेंट्स प्रभावित होंगे वे जाएंगे कोर्ट में। इससे क्या होगा, उस परीक्षा पर तो प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा, साथ में आने वाली जितनी भी परीक्षाएं होंगी उन पर भी प्रभाव पड़ेगा। इसलिए आयोग से स्टूडेंट्स ने इनके उत्तर मांगे हैं, एग्जाम पर प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, ये उत्तर मांगे हैं। इसलिए उम्मीद यही की जा रही है, अभी तक आयोग की तरफ से सिर्फ हवाएं दी जा रही है, और हवाएं जब आती है तो उनमें सच्चाई होती है। आपको मैं बता दूं, एक दो दिन में नोटिस भी आ जाएगा। देखिए, अब एग्जाम ये कहा जा रहा है कि एग्जाम दिसंबर में होगा, इसकी तो मैं आपको सच्चाई ही बता देता हूं कि एग्जाम कब होगा। देखिए, UPPCS का एग्जाम सबसे पहले हुआ था 17 मार्च को, जब पोस्टपोन्ड हुआ था 17 मार्च को। फिर exam postpone होने के बाद ये हो गया 27 अक्टूबर को, जिसमें ये कहा गया कि इसकी दो डेट होगी, 26 और 27। ठीक है, इन दो डेट्स में होगा। लेकिन अगर एग्जाम, जैसे अभी तक जितनी भी डेट्स है फिक्स हो चुकी है कि कैलेंडर के अनुसार किस दिन कौन सा एग्जाम होगा, इनके पास सिर्फ दो डेट बचती है। एक डेट बचती है 8 और दूसरी बचती है 15, 8 दिसंबर और 15 दिसंबर, दो डेट बचती है। लेकिन 8 दिसंबर और 15 दिसंबर दो डेट बचती है, या तो एग्जाम इस दिन कराएगा या एग्जाम इस दिन कराएगा। लेकिन आपको बता देता हूं मैं कि पहले ही फिक्स हो चुका है कि 22 दिसंबर को, 22-23 दिसंबर को होगा ro aro का पेपर। ठीक है, ro aro का पेपर होगा 22 और 23 दिसंबर को। आयोग के पास इतने संसाधन नहीं है कि इतनी बड़ी दो परीक्षाएं एक ही महीने में करा दे, क्योंकि UPPCS में आपको मैं बता दूं इसमें 5,76,000 स्टूडेंट्स है और वहीं पर इसमें 10.5 लाख से ऊपर स्टूडेंट्स है। ro aro में 10.5 लाख से ऊपर स्टूडेंट्स है। तो UPPCS और ro aro दोनों एग्जाम्स को एक ही महीने में कराना और साथ ही साथ दो वीक के अंदर कराना यह पॉसिबल नहीं है। ठीक है, अगर मान लीजिए मान लीजिए एग्जाम पोस्टपोन्ड होता है दोनों में से कोई भी, तो एग्जाम पोस्टपोन्ड होगा आर ओ ए आर ओ का, क्योंकि आयोग ने पहले ही क्लियर कर दिया था कि हमारी प्रायोरिटी पर पीसीएस होगा और सीक्वेंस में चलेंगे, पीसीएस के बाद ro aro होगा, जैसे पहले भी आयोग ने अपने कैलेंडर में दिया था कि पीसीएस पहले होगा फिर उसके बाद ro aro होगा। अगर इन दोनों डेट्स में किसी पर भी पीसीएस होता है तो अब बचता है जनवरी का महीना। जनवरी का महीना, जनवरी के महीने में एग्जाम नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ कुंभ का कुंभ महीना है, ये कुंभ का महीना है और इसमें सारा शासन और प्रशासन सब इसमें बिजी रहेगा, पूरा का पूरा शासन और प्रशासन इसमें बिजी रहेगा। अब आता है फरवरी, तो फिर एग्जाम जो भी पोस्टपोन्ड होगा मोस्ट प्रोबेबली वो ro aro ही जाएगा फरवरी में, ro aro ही जाएगा फरवरी में। देखिए ये जो भी सब घटना हो रही है इसके दो पहलू है। पहला पहलू है कि स्टूडेंट्स के लिए फर्स्ट टाइम ऐसा होगा कि पीसीएस में भी नॉर्मलाइजेशन होगा, जो कि अपने आप में एक विवादास्पद तरीका है। लेकिन दूसरा जो पहलू है ये है कि स्टूडेंट्स के लिए पूरा का पूरा एक साल लेट हो गया एग्जाम। जो स्टूडेंट्स पहले से तैयारी कर रहे हैं, स्टार्टिंग से तैयारी कर रहे हैं, जब आयोग को पता था कि हमने एक एडवाइजरी निकाली है कि दो दिन में एग्जाम होगा, चार लाख तक स्टूडेंट्स एक ही बार में एग्जाम देंगे, एक ही पाली में एग्जाम देंगे, तो मार्च में एग्जाम था, मार्च में मार्च के बाद एग्जाम पोस्टपोन हो गया था, तो तैयारी तब से ही क्यों स्टार्ट नहीं की? जैसे ही एग्जाम नज़दीक आने लगता है इनकी तैयारियां तभी स्टार्ट होती है। अरे अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, पूरे के पूरे इनके पास सात महीने थे। सात महीने तक कर क्या रहे हैं ये? ये पांच महीने तक इन्होंने किया क्या? ये प्रशासन को भी देखना पड़ेगा और आयोग को भी देखना पड़ेगा, इन्होंने अपनी तैयारी सुचारू रूप से क्यों नहीं रखी। तो इससे नुकसान ना तो प्रशासन का हो रहा है, इसमें नुकसान ना ही सिर्फ आयोग का हो रहा है, इसमें सिर्फ और सिर्फ नुकसान होता है स्टूडेंट्स का। अब देखिए वे कब से फरवरी से आरओ का पेपर दे रहे, दिसंबर आ गया, मार्च से पीसीएस का पेपर दे रहे हैं, दिसंबर या फरवरी आ गया, तो मतलब एक साल पूरा लेट हो गए। और इसके कारण जो 2025 का नोटिफिकेशन आएगा उसमें भी लेट होगा, उसमें भी लेट होगा। तो इसका सीधा सीधा नुकसान स्टूडेंट्स को हो रहा है। और आपको पता है कि इन एग्जाम्स में एज का क्राइटेरिया होता है, स्टूडेंट्स पढ़ता है पूरे मोटिवेशन के साथ पढ़ रहा है, पता चला अचानक कि एग्जाम पोस्टपोन, उसका मोटिवेशन डाउन। स्टूडेंट पढ़ रहा है पूरे मोटिवेशन के साथ कि 27 अक्टूबर को एग्जाम है, घटनाचक्र की जो मैगजीन आती है उन्होंने मना कर दिया, अभी रिलीज नहीं करे क्योंकि 25 तारीख के बाद रिलीज करते हैं, वे अभी रिलीज नहीं कर रहे हैं, तो उसका मोटिवेशन डाउन हो गया कि एग्जाम तो हो ही नहीं रहा है।
तो इस तरह से इसका सीधा और सीधा प्रभाव स्टूडेंट्स को जाता है। अगर उन्हें दो दिन में कराना था या इस तरह की कोई स्कीम, स्कीम ही कहूँगा मैं तो इसे, सिर्फ स्कीम ही कहूँगा, रूल तो मैं कहूँगा नहीं, नॉर्मलाइजेशन की ये इस तरह की चीज़ें लेकर आनी थी तो इन्हें पहले बता दे। जब कैलेंडर रिलीज़ किया था, जिस टाइम पे नया कैलेंडर जब चार जून को रिलीज़ किया था तभी बता देते कि ऐसा ऐसा होगा, और प्रशासन तभी से लग जाता अपने काम में। भाई जून से ही लग जाता, जून जुलाई अगस्त सितंबर, तब से भी चार महीने पांच महीने बचते हैं उसके पास, तब से ही लग जाता। लेकिन नहीं, ऐसा ही सिस्टम है दोस्तों, इसमें कुछ नहीं किया जा सकता। खैर दोस्तों जो भी है, अपन लोगों को तो तैयारी रखनी है और मेरा काम है आप लोगों को सही गाइड करना, ठीक है। मैं आपको बता देता हूं कि मैंने अपने चैनल पर UPPCS के लिए और ro ARO के लिए मैंने यूपी स्पेशल स्टार्ट कर रखा है। ज्योग्राफी की क्लासेस डाल रहा हूं रेगुलरली, अभी दो दिन पहले डाली थी, अब फिर आ, कल फिर डालूंगा एक, एनवायरनमेंट स्टार्ट करूंगा साथ के साथ, ठीक है। तो ये मैं स्टार्ट कर रखा है और आप मेरे चैनल पर ये सभी वीडियोस फ्री में देख सकते हैं और इनकी मैं पीडीएफ भी दे, डाल देता हूं नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप इनकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और हाँ, आप लोगों से निवेदन है कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।